सिसू का नजारा बहुती खूबसूरत दिखता है यहां से इस वक्त नॉवेंबर का महीना चला है और नॉवेंबर में सिसू की खूबसूरती कुछ इस तरह से दिख रही है दिखिए धूल मिट्टी की आंधी चल पड़ी है यहां पर दिखिए कितना धूल का बवंडर कि एक बात बहुती खतरनाक है यहां के फूड रेट एकॉमोडेशन के रेट बहुत भ्यंकर है भाई आपको यहां पानिया का लेना पड़ेगा नॉर्मल वाटर आपको यहां पर मिलीगा ही नहीं मनाली सिसू यह चीजह ना कि मांचल में इनका कोई और दूसरा नहीं है त हलो फ्रेंड आज हम लोग जा रहे हैं सिसू सिसू में आज आपको दिखाएंगे कि किस तरह की अक्टिविटीज चली है टूरिस्ट कितना जा रहा है रोड कंडिशन कैसी है तो सब कुछ आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा आप इस वीडियो में बिल्कुल एंड तक बने रहें तरह भी कुछ एक पॉइंट्स रोड के ना डेमेज हो चुके हैं तो रिपेरिंग वार्क चला हुआ है यहां भी दिखिए फाइनली हम लोग सिसू के पास पॉइंच नहीं वाल है जास दो तीन किलमेटर मोग पीछे हैं दिके सिसू में बहुत ज्यारा चेहल ऽो पास का यहीं नहीं कि लोग मनाली ही बहुत कमा रहें तो सिसू तो कॉइंगे ही कम फिर को दिखिए फाइनली अखिGO हम लोग सिसू पहुंच चुके हैं और सिसू में हम लोग विजिट करेंगे की सिसू हेलिकट रफेत्पड कंक्य मिलिए कि अधस मैं अबही जब यह वाटरफॉल में अभी पानी बहुत कम है क्यूंकि पहाड़ों पेन बर्फ इतनी ज्यादा नहीं पड़ता तो अभी हम लोग नीचे उतर रहे हैं हैलिपैड की तरफ को देखिए जील यहीं से नजर आ रही है आजकल हर्याली कम हो चुकी है क्यूंकि नुवेंबर का महीना चला है तो पत्ज़र यहां पर शुरू हो चुका है आज तो देखिए यह है हैली पैड़ सीशू का काफी ज्यादा गाड़ियां यहीं पर लगी हुए मैक्सिमी गाड़ियां तो हम लोग भी यहीं करी अपनी गाड़ी लगा देते हैं तो गाइस देखिए फाइनली मैं पहुंच चुका हूँ सीशू यह है खूब सूर्थ सीशू डियूरिंग विंटर इस वक्त चला है नुवेंबर का महीना और नुवेंबर में सीशू की खूब सूर्ती कुछ इस तरह से दिखरी देखिए यह पूरा हैली पैड तो हैली प पर रूम लिया उपर तो काफी खूब सूर्थ जगह देखिए और वह सामने वाटर फॉल देखिए मेरे पीछे वह पार इस वक्त वाटर फॉल में पानी बहुत कम है इस तरफ को आपको ना फूड वैंज ही मिलेंगी देखिए कंटिनियूस यहां से वहां तक फूड वैं पीजियाना काफी हद तक बंध हो चुकी है देखिए यह सब एक्टिविटीज यहां पर होती है सिसु में जिप्लाइंज वगड़ा भी है कुछ एक जिप्लाइंज तो यहां पर चली हुई है और यह दिखिए सिसु का र्यूव चंद्रा नदी यहां से गुजर रही है प हागा नदी तो देखिए आजकल तो नदी शांत है फिलहाल पहाड़ों का भी देखिए क्वाज तो गाइस देखिए इन दिनों में मैं कुल्लो और मनाली एक्स्प्लोर कर रहा था तो अभी इससे पहलाव लोग हमने विचली मानेव का बनाया था तो अभी हम लोग सिसु पूरा खाली खाली सा लग रहा था और सिसु की तरफ को जो आए ना तो अटेल टेनल के पास यहां मैक्सिम भी रहती थी वहां भी इस वक्त बहुत ही कम भीड़ है ट्रैफिक मीनिमम में बिल्कुल नेग्लिजिवल ट्रैफिक है और सिस्प्लोर खाली खाली बढ़ा है बह है और लोगों की चैल कड़ी इतनी ज्यादा नहीं है लेकिन यहां पर इस वक्त एक शांती है एक सुकून है जो भीड़ बाड़ होती है ना वह आपको आज कर यहां पर नहीं मिलेगी मॉंसुन के बाद जब मानाली में फ्रॉट आया था था तो उसके बाद उसके बाद से पींपर है और यहां से शीवाद वाट पर वो सामने दीख रहा है है कि पानी अभी बहुत मादार्प नहीं है और इस विजा से इसमार नज़र नहीं आती और इतना अच्छा वी फिनाल लग रहा है व्यागर है तो आप लिया आज कंप बहुत सुआ माद बहुत है इसली आ लेकिन मनाली में थोड़ी सी पीचे करती है लोगों ने लोग अपने हाप लाइन पे आगे हैं तीजे सस्ती हो गई है वांपर लेकिन हावा बहुत ज्यादा तेज है बहुत बेंकर है हवा का एक दम से बहुत तीज प्रशर है यहां पर वह दिखिए वह उस पहाड़ी पे लैंपिक वहां उपर आज दिखिए यह सिस्व में गर्मा गर्म सिड्डू कुछ इस तरह से देशी घी के साथ और चटनी के साथ व्यू कुछ इस तरह से है और आप लोग यहां फुली कि अच्छा है गाइस काफी अच्छा सिड्डू है टेस्टी है और देशी घी के साथ काफी अच्छा लग रहा है और चटनी भी है और चटनी अच्छा है कि अब तो गई कि विए इस हैं और एक शिड्डू आपको 100 रूपीज में मिलेगा और मुमोज आपको वन प्लेट वन फिप्टी की मिलेगी तो महंगाई तो थोड़ी है यहां पर तो आपके बजट के इसाब से यह जगा अच्छी है तो आप लोग यहां सकते हैं या किसी सस्ती जगा सस्ती जगा तो हम लोग आपको अक्सर बताते हैं आप जिंजर ली आईए हैं सराजगाटी को एक्सप्लोर कर यह बहुतल खाना भी सस्ता है कमडीशन जों गभर उना जाण पर जonic पहुए तो यह तो आपको यह पानी यह लेना हो आपको पानिया ना कि आपको पानी लेना ही पड़ेगा कि आपको प्यास लगी है तो और आप अपने प्यास के साथ कर सकते हैं तो गाइज इस ना जील की तरफ को तलाब की तरफ को हम लोग जा रहे थे ना तो इस तरफ ही कितना धूल का बाव अंडर ओड़ रहा है दिए बहुत ही ज्यादा अ जाना ही मुश्किल हो गया है बहुत ही ज्यादा धूल में ट्योड रहे हैं पूरी आपर हवा भूत फ्यंकर चल बढ़े है तरह यहां पर हवाइं भी बढ़ने लगती है और थंड भी एकदम से बढ़ जाती है तो यह रही हां कि छेल है एक हाट कप आदेने वाली थंड है जाना है तो गाइस देखिए सिसु का ट्रिप मुमारा आज का यही तिक था तो सिसु मैं सिर्फ इंड है एक्सपार करने के लिए विजिट करने में लिए एक लिए हैलिपैड हो गया है लिए हैलिपैड के साथ यह चोटा सब्दा लाब और छील इसको कह सकते हैं और साथ म प्रक्रेश के लिए चाहम तो दॉड़ में आउस तो आपको बिल्कुल भी नहीं आ रही हो कि मेरी क्योंकि हागा ज़रा यह यहां पर कोई माइक भी काम नहीं करेंगा तो इस वीटियो में अगर थोड़ा शोर आ रहा होगा ना तो थोड़ा सब मेनेज कर ले लिए प्लीज या सौरी हाँ औरना मैं फूरी कोशिच करता हूं कि अपनी बात बिर्कुल क्लेर ले रहा हूं लेकिन यहां पे ना हवा के ज्यादा शोर आ रहा है मेरी आवाज कम आ र जूद देखिया इस ताइम रात के आठ बज चुके सवा आठ हो चुके है और शिसू में ने इस वक्त बरतारी शुरू हो चुका है दिन को पूरा मौसम क्लेर था साफ था विल्गूल से वैडर और आचानक यह बरतारी यहां शुरू हो चुकिया इनी कितनी शान्दार, कि तो गाइज देखिए ये था आज का हमारा सिसु का ट्रिप सिसु का नजारा बहुत ही खुब सुरत देखता यहां से इस वक्त चहल कत्मी तो बहुत कम है जैसा कि मैं आपको कह रहा हूं गाइज तो देखिए हम लोग ना अकसर आफ वीट लोकेशन को इस्टोर करते हैं आज स्कुल हाई बजट के साथ आना पड़ेगा मनाली और सिस्सु क्योंकि यहां के फूड रेट एकॉमोडेशन के रेट बहुत भ्हंकर है भाई हमारे रेट के एकॉर्डिंग तो डबल पे हैं मैं सराज बैली को जारा एक्स्प्रोर करता हूं तो जिंजहली को भी जारा एक् सोची हम लोग तो 30 रुपे में स्टफ प्रांटा देते हैं अगर आपका बजट ज्यादा है तो आप यहां अच्छे से सब कुछ फिर सकते हो और पैसा खुला उड़ा सकते हो लेकिन हमारा तो कंसेप्ट ही है और फिर ट्रेवल बजट ट्रेवल तो हम ऐसे लोगों को ज्य तो मेरा मैं जैसे और वीडियो के श्रूब एक्सपोर करता है तो मेरा यह मतलब नहीं है कि मनाली और शिसू आपना आए आप लोग आए मनाली और शिसू और इंजॉय करें इन जगहों को भी काफी खुब सूर्ती यहां की अपनी एक अलग खुब सूर्ती है बिल्कुल य चीजे ना हिमाचल में इनका कोई तोड नहीं है इनका कोई और दूसरा नहीं है तो इस वीडियो को ज्यारा से ज्यारा शेर करें अच्छे लगी होगी तो आज का हमारे यह वीडियो अगर आपको अच्छा लाग हो ना तो इस वीडियो को लाइक करें शेर करें कमेंट करे अगर आप हमारे Facebook पेज पर नए हो तो हमारे Facebook पेज को फॉलो करना बिल्कुल भी न भूले और YouTube पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल भी न भूले तब तक के लिए बाइबाई एंड टेक क्यार कर दो सब्सक्राइब करना भी न भी न भी पेजिए सेटाइब करना भी न भी न भी न भी न भी ने पीए हो तो हमारे